Audio Jungle.
नमस्कार। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर बिहार के समस्तीपुर जिला से आ रही है, जहां आजादी के इस महापर्व के उपलक्ष्य पर बुधवार 14 अगस्त को उजियारपुर प्रखंड अंतर्गत चांद चौर मध्य पंचायत के शंकर चौक से चांद चौर मध्य पंचायत के मुखिया पुत्र रणवीर चौरसिया ने भाजपा कार्यकर्ताओं के साथ मिलकर दो किलोमीटर लंबी तिरंगा यात्रा निकाला। इस दौरान चांद चौर मध्य पंचायत के शंकर चौक से निकल गई यह तिरंगा यात्रा एन एच अट्ठाईस की पीर स्थान चौक, काली मंदिर चौक, बहिरा चौर से होते हुए सातनपुर चौक तक पहुंचा, जहां से पुनः शंकर चौक पर आकर समाप्त हो गया। इस तिरंगा यात्रा में सैकड़ों की संख्या में स्थानीय गांव के युवाओं ने भी भाग लिया। मौके पर मौजूद चांद चौर मध्य पंचायत के मुखिया पुत्र रणवीर चौरसिया ने तिरंगा यात्रा में शामिल युवाओं को संबोधित करते हुए कहा कि जब हमारा देश गुलाम था, तब अंग्रेजों ने भारत के लोगों पर काफी अत्याचार किया था। उसके बावजूद भी देश के बहादुर महापुरुषों ने अपना बलिदान देकर भारत देश को आजादी दिलाई। इसलिए स्वतंत्रता दिवस का यह दिन अपने आप में गौरव महसूस करने का दिन है। मौके पर भाजपा के वरिष्ठ नेता कमलकांत राय, चांद चौर मध्य पंचायत के उप मुखिया छोटू कुमार, सुनील चौधरी, मुरारी चौधरी, भोला कुमार, धर्मनाथ कुमार, रविंद्र कुमार, गोलू कुमार, राजू चौरसिया, धीरज कुमार, मिथिलेश सद्दा, अजित चौरसिया, दिलीप झा, कुंदन मिश्रा आदि मौजूद रहे। अभी तक के लिए बस इतना ही। नमस्कार।